गवालियर में वामदल और मजदूर संगटनों ने केंदर सरकार के खिलाब विशाल धर्णा परदर्शन किया फूल बाग चोरहाई पर वामदल के सेक्डो कारी करता और मजदूर संगटन के लोगों ने धर्णा परदर्शन किया धर्णा देरे वामदल और मजदूर संगटनों का कहना है कि केंदर सरकार ने महंगाई फाकने और उधोग रोजगार को लेकर ठोस कदम नहीं उठाए है उधोग दंदे बाद हो रहे हैं मजदूरों की माली हालत खराब हो रही है महंगाई लगातार बढ़ रही है आज केंदर सरकार हर मोर्चे पर फैल है वामदलों ने केंदर सरकार को चेतावनी दी है कि केंदर सरकार ने महंगाई पर काबू पाने और मजदूरों की हीतों में नीतिया नहीं बनाए तो आने वाली समी में उग्रू आंदोलन किया जाएगा आज 8 जनवरी को पूरे देश में हर्ताल है और हर्ताल ये सौक से नहीं की गई है मजबूरी है मजबूरी है कि हम लगातार सहीट टेटू ने मांग कर रही है कि देश के अंदर एक मजदूर का नियुनतम बेतन 21,000 रुपे होना चाहिए लेकिन ये सरकार 21,000 रुपे नियुनतम बेतन गोषित करने के लिए तयार नहीं है पूंजी पतियों के टेक्स माफ किया जा रहा है लेकिन मजबूर का 21,000 रुपे बेतन नहीं दिया जाएगा दूसरी बात है कि ठेका पर्ता काम जो तौष हुआ है पूरे के पूरे देश के मजदूरों को ठेके पर धीया जा रहा है हमारे अंडरोज है ये जो ठेका परता है ठेके परता क्षटा होनी चाहिए पूरे देश के अंदर वालिय के अंदर भी और तीसरी बात हमारे यह कहना चाहते हैं कि यहाँ पर जो बैंक, बीमा, बीसनल, रेलवे, हवाईजाज, सबका जो निजी करना किया जा रहा है उसको रुकना चाहिए और खुल मिलाके मोदी की सरकार जो केंदर की सरकार है उसके एजेंडे पर मजदूर करता आना चाहिए उसके एजेंडे पर जो है आंगरबारी कारता आना चाहिए उसके एजेंडे पर जो सरकारी करमचारी आना चाहिए उसके एजेंडे पर ही आना चाहिए कि जो देश का भविस्य चात्रों नौजवान जो पढ़ रहा है उसको तरकार को जुखाना चाहते हैं कि सरकार तूम मजदूरों के लिए काम करो किसानों के लिए काम करो फूजि पतियों के लिए काम मत करो इसलिए आज यह अग्जिए हरताल है यहां पर देश के दश्टेट उनियन से एंवेट सीटू इंटर्ट और तमाम सारे फैडरेरसंस हैं पिंद्धूर करमचारी यां सरापखारखाने के मजदूर नगर निगम के मजदूर नंगर निगम के मज़ों के लोग उड़े हुए को कि कि क